नवस्काद रश्रक में दुर आती थी मां फरियक वर आपनों स्वागर छे आती थी ये लेवो गारेकरम के जे कारेकरमा विशिष्ट व्यक्तितों साथ है आपनी मुलाकात करावे छे ने वातों गरेश अंत्रंग आज आमारी साथ है छे शिवाने जी शिवानी जी आपका स्वागर दे गारेकरमा सबसे पहले तो पूछना चाहूंगा कि बहुत सारे लोगों को एक मार्ग दिया है एक वे दिया है जीने की रहा दिये शिवानी जी के शब्दों से कही लोगों ने अपनी जीवन की रहा चुनी है शाद वो भटक गए थे या तो सही रापे चलते चलते कई लोगों को लगता था कि ये बीच में रुकावटे बहुत आ रही है शीवानी जी ने जो दिया उससे बहुत लोगों के जीवन में फर्क पड़ा है लेकिन लेकिन शीवानी जी को इस राह में लाने वाला कौन? Thank you, that's a beautiful question कि एक होता है हम किसी को राह दिखाते हैं और एक होता है हमें किसी ने उस राह पे चलाया और हम उस राह पे चल रहे हैं और क्योंकि राह अच्छी लग रही है तो हम दूसरों के साथ सिरफ वो शेयर करते हैं क्योंकि चलते चलते हमें अच्छा लग रहा है उसके और दीख रहा है कि आसपास बहुतों को वो चाहिए था लेकिन सिरफ पता नहीं था तो ब्रहना खुमा इस विद्याले में पर्माहित्मा डारेक्ली हमें ये जीवन जीमे का तरीका सिखाते हैं और सिखाकर हमारा अंबर वो शक्ती भी भरते हैं ताके हम उस पर चल सके जैसे आपने कहा है पता था लेकिन अबस्टिकल आता है मतले मालम है लेकिन करने में वो कावट आती है या करने की ताकत नहीं होती तो दोनी चीज़ें चाहिए ज्यान और ग्यान को इंप्लिमेंट करने के लिए ताकत तो परमातना का ज्यान वो हमें ताकत भी देता है फिर हम उसको ट्राय करते हैं यो भी दिखाई देता है कि उसके साथ क्या आप्स अडाउन्स आएंगे जैसे एक सिंपल एग्जामपल भी हम लें कि गुस्टे के बिना काम हो सकता है इन फाक्ट गुस् कि बिना तो लोग बिगड़ जाते हैं, काम अचीफ नहीं होगा, लेकिन अगर आप उसको पहले ट्राय करो, अपनी टीम के साथ, अपनी परिवार के साथ, तो आपको सारे अप्स्टिकल्स भी दिख जाते हैं, कि हाँ शुरु में लोग थोड़ा सा, you know, लाइटली लेंगे आपको, आपकी बात को फिर बाज़ादा सीरेसली मुलेंगे, क्योंकि इन्होंने कुछ बोलना तो है में उपर से, लेकिन आप उसका लोंग टम इंप्लिकेशन देखते हैं, कि आप उसका बाहर से नहीं करते हैं, अंदर से नहीं करना हैं, और आपको प्यार की अधिक अधिक होई हैं, ग्राज़वली, ज्यान को आपने लिया, स्टडी करना शिरूख या, धिरे धिरे उसकी प्राक्ति दिखाई दी, प्राक्ति दिखाई दी, चलते गए, बिंग एंजिनेरिंग स्टुडेंट, ये सब चीज पहले तो एक्सेप्टनसी नहीं आई कहीं जिक जिक होते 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 उसको जब फिडिंग होता है, रिलिजियस अची अची बात होगा, तो कभी संशाई संदे है, ये भी हुआ होगा Initially, it's very difficult to accept, लेकिन science आपको एक और चीज भी सिखाती है, experiment कर लो पेले, reject नहीं करो चीज को तो चब कम ग्रमा कुमारीस में आते हैं, तो सबसे पहली चीज जो पता चली वह यह थी कि direct पढ़नात्मा यहां पढ़ा रहा है, को और मनुश्य आत्मा नहीं पढ़ा रही है, पढ़नात्मा स्वयम आया हुआ है इस ताइम, भी सबश्या अज़ा है इस ताइम, बाहा है अच्छा भगवान इनके पास आके पढ़ा रहा है। इसे वाली बात के उसको आप रिडिक्यूल कर देते हो। लेकिन फिर बहुतों को देखा के इतनी इनके लोगों के जीवन में परिवर्तनाया है। और दिख्या है के कुछ इनको मुला है। तो फिर एक ही option था या तो रिजेक्ट कर दो या एक बार एक्सपरिमेंट कर लो। तो साइंस कहते हैं हाइपथिस के साथ स्टार्ट करना परता है। अगर आप करो कि पहले मुझे प्रूफ करो कि भगवान यह पढ़ा रहा है। अगर आपको स्टार्ट करना परता है कि सपोर्व एक भगवान साक्षात यहां पढ़ा रहा है। इतने सारे लोग, अपने आपको सच कहने वाले लोग, मिथ्या भीमान वाले भी लोग की हम जो कह रहे हैं वही सच है। ऐसे भी लोग, कॉमन में परेशान है। किसका गोड सच्छा। Now what is the real definition of God? Rather, कौन है? क्या है God? क्योंकि इतने सारे भूक्स हमारे सामने आ गई, इतने सारे लोगों को सुन लिया, बचपन से लेके आज तक कोई कहता है। इसको God मानों कोई कहता है, इसको God मानों आपके हिसाब से किसको मानना चाहिए God? डॉक्टर वो ही जो मुझे ठीक करते है। डॉक्टर वो नहीं से जिसको मैं जाके प्रेज करके घर आजाओ। डॉक्टर वो नहीं जिसको दुनिया प्रेज कर रहे है। डॉक्टर वो जिससे मैं ठीक हो जाओ। तो परमात्मा वो जिससे मेरे अंदर की जो कमजोरिया है, मेरे जो संस्कार है, मेरे healing हो जाए, तो परमात्मा मेरे लिए वो, तो वो शक्ति जब मुझे मुलेगी और मैं उसके साथ वो connection जोड़ू और मुझे अपने अंदर change दिखाईगे, जो आपने का अभी तक हम यहां गए, यहां अदर सब कुछ किया घर आकर तो हम वैसे के वैसे थे ना जैसे गए थे, हम तीर्थ वर गए, हम सच्जन में गए, हम मंदिर में गए, अच्छा लगा जाके अफ्कोर्स अच्छा लगता है, लेकिन जब वापस आए, तो वैसे के वैसे वापस आए, तो यह जो belief system जब जाएंगे, जब देर करेंगे, अच्छा लगेगा, उतनी देर, जब देर के पास बैठे हैं, उतनी देर आपस आए, बापस आए, बात दॉक्तर वो जो मुझे ठीक करे, तो यहां पर जब मैं आई, और स्टेडि किया, पर्मात्ना का ग्ञान स्टेडि किया, उसका मा हो रहा है, और पर्मात्ना को डरेक्ली फील किया है, शीवानी यहां बात आती है कि कई बार, डॉक्टर के एक्जामबल से ही बताओ, दवाई को गोड मानना चाहिए, डॉक्टर को गोड मानना चाहिए, डॉक्टर अगर राइट होगा, तो वो मरीज को राइट दवाई द जोग नीच चाहिए जोग पर विश्वास करो और डॉक्टर की दवाई को यूज करो डॉक्टर पर फेथ नहीं होगा तो इसकी दवाई भी वर्क नहीं करते हैं तो फेथ ओंड दॉक्टर गॉज थे ट्रीट्मेंट तो फेथ ओंगाड और नुसिंग इसमालेज शीवा नही होगा कि बहुत आके ब्लंटली बिल्कुल जैसे कह सकते हैं कि बिल्कुल नहीं मानने वाले लोग भी आते होंगे कभी ऐसा डायलोग भी हुआ को कोई बिल्कुल आके चैलेंज भी किया होगा अपको ग्यान के बारे में या तो जो आप बता रहे हो बिल्कुल गलत है ऐसा भी शायद किसी ने फ्लोर पे आके शायद बात भी किया ऐसा को एक्सपरियंस अपने लोगों से मिलते हैं तो सबसे पहले चीज हम उनकी सोच को रिस्पेक्ट करते हैं कि इस ओके अप्सलिटली ने प्रटी ने फ्ली ने लोगों का पूछने की वह बात साही महीं होता बाद कुछ जिग्यासा में सिरफ चालेंज करने के लिए पूछते हैं कई बार लोग सुरफ आपको कहीं बात में अठकाने के लिए पूछते हैं जिए बार तो लोग प्रवोक करने के लिए पूछते हैं जो इंस आपको देखा ज़्या कर ऱ मिलती करते हैं हर कि आत्माई होती हैं इस्यूदा प्रति अपनी रिस्पेक्ट को इंपक्ट रखना अगर रिस्पेक्ट इंपक्ट होगी कि इस अपसलिटली फाइन के इनके मन में ये क्वेस्टिन्स है और ये नाच्रल है ऐसा फिल करना और फिर मोस्त इंपोर्टन आप नॉलज को इंपोज नहीं कर रहे हो नाई हम ये कह रहे हैं कि ये ही सही है और आपका गलत है ये मेरे लिए इस ताइम सही है और आप जो कह रहे हैं वो आपके लिए सही है ये बोथ हार राइट इस बोथ हार राइट ये मेरे लिए सही है मैंने अनुभव किया I am sharing, if you feel like experimenting अनुभव करने के लिए भी कई लोग ऐसी चैलेंजिस करते पास्ट में कई बार अगर थोड़ा पास्ट में जाते अभी जो शिवानी जी है इतनी स्वस्थ इतने अच्छी तरह से पूरा ज्यान देते क्या-क्या बच्पन में भी ऐसे ही शिवानी जी थी या थोड़े-थोड़े वही मजाक मस्ती कि थोड़ी सी चंचलता तो होई होगी। आपको उसके लिए सीरेस होना है। आप बहुत सीरेस होके भी अंदर किसी के लिए गलत भी तो सोच सकते हैं। इंपोर्टेंट इस अंदर हलकापन, अंदर लाइटनेस, अंदर सफाई। हाँ यह है कि पहले में और अभी में संसकार बहुत सारे बदले हैं। लेकिन फन में खतन हो गया है जीवन से, फन तो अभी भी है। लेकिन संसकार जो तकलीफ दे रहे थे और जिनको कॉंशिसली चेंज किया है अवर्नेस के साथ। अवर्नेस के संसकार मेरे अंदर बहुत जेद करने का संसकार था। आल आर्गी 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 वो चेंज किया। रिस्पेक्ट करना शुरू किया दूसरे के पॉंट अवियो को अक्सेट करना शुरू किया। ऑफ जादा शंसकार उसकोर कखेचager कי बसह कारा है अभी बाहर गुसह नहीं अगर लेकिन अग्षणी नहीं हीता है क को हमार्ट होुष्ण। बसह सकता है अभी नहीं, में अग्यों सकता है तो पहले अगर कुछ घंटे लग जाते ठीक करना नहीं, अभी कुछ मिनिट में ठीक हो जाता है। शीवान जी ये एक चर्चा बहुत चली है कि अगर आपको कोई भी spiritual way में अगर जाना है, कोई भी path पे, हिंदुस्तान में बरसों से दो सोच एक दूसरे के सामने आके खड़ी रही है, साधूत्व या संसारीता। हम कहते हैं संसार में रहते हो अंदर साधू, ये बनना है। आज दिन तक क्योंकि ताकत में थी आत्मा की अंदर, तो हमने सोचा संसार में रहे कर वो पवित्रता जीवन के अंदर नहीं आ सकती है। वह उस समय की भी दिमांड थी के पवित्रता की शक्ति नहीं रहती है संसारिक जीवन में लेकिन जब पवित्रता से बारेक्ट कनेक्शन जुड़ता है तब समझ में आता है कि पवित्रता यहां है यहां क्रोट करने हैं अभी वर्तमान से मैं मुझे बहुत सपष्ट दिखाई देती हैं बहुत सारे ऐसे लोग दिखाई देते हैं जो घर में रहकर भी बहुत ही श्रेष्ट और पवित्रत जीवन जी रहे हैं अंदर सोच के हिसाब से और कोई अगर अपने अपर ध्यान ना रखे तो वो सब कुछ छोड़ की भी डिप्रेशन में हो सकता है उसको बहुत करोध आ सकता है क्योंकि उसमें बाहर से सब कुछ छोड़ दिया लेकिन अंदर तो अपने उपर काम नहीं किया तो खेल सारा बाहर क्या कर रहे हैं उसका नहीं है सब कुछ करते हुए अंदर का ध्यान रखना तो आप सब कुछ करते हुए वो अच्छीव कर सकते हैं जो आप करना चाहते है अर श्रीवान जी हिंदूस्तान के पास बहुत ही एक कह सकते है कि हमारे पास हैरीडीटी में हमको एक कल्चर मिला है स्पिरिच्वल कल्चर वो कोई सिखाने वाली बात नहीं आए हुआ है लेकिन कहीं आपको लगता है अगें ये मेरा सवल सीधा है आपसे मैं चाहूंगा कि आपसे परस्ट आंसर की अपक्षा रखता हूं कहीं ना कहीं अलग अलग वाडों ने ये जो सही में हमारी हेरीडीटीकल जो स्पिरिच्वल एक थी हमारी जो पहचान थी उ क्योंकि इतने सारे वाड़े एक अपने आपको अच्छा कहने के लिए दूसरे को बुरा कहता है या तो बुरा कहें ना कहें लेकिन मैं अच्छा हूं ये इस्टाबिश करने की कोशेश कर रहे कहीं ऐसे लोगों की वजा से डिस्टब हुई है हमारी जो स्पिरिच्वल एक अच्छा हुई एक पर देश लोग मिलें जो अपने इंटर्पश्छ झार कर रहे हैं उसको फिरम भीर गूर्पिश्म कर दिया जैसे लिए लिएम गूरुजिन को इतने सारे मैं थे लिकिन एक प्रफिट जो स्रिष्टी पर आए जब जब जीने का तरिका हम भटक रह उन्हें ने सिरफ हमें जीवन जीने की रहा तो दिखाई चाहे जीसिस क्राइस्ट है, महममध है, गौतन दुद्ध है वो रिलिजिन एस्टाबलिश करने नहीं आए थे वो अच्छले हमें सेपरेट करने में आए थे वो हमें सब को विनाइट करने आए थे लेकिन मैंने इनक की बात सुनी इनकी सुनी उसनों उनकी सुनी चाहे वो बाते एक कह रहे थे हमने धीरे जाके कहा मैं इनका हूँ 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 मैं अलग हूँ तुम अलग हूँ फिर आया मैं उंचा हूँ तो हमारी अपनी क्रेशिए है, यह रिलिजिन में नहीं है, यह प्रिच्वालिटी नहीं है, यह इस तब किया है? यह किया है यह किया है। नही अपनी अपनी का जेशिए है क्च्वाले थेशिए हुदे में स्परिच्वालिटी थो यह रिपसे रिबगती स्जी हुआ है। विफ Lisa das Allah Sky logo name John 22 L котором लेकिन जो आपको knowledge आपने acquire की अगर उसकी ego आ गई तो आप spirituality से बहुत दूर है spirituality सबसे पहले चीज़ जो सिखाती है वो है respect for everybody and acceptance for everybody share आप अपने बात करो जो भी क्योंकि it's like Ayurveda है, Alapethi है, Honopethi है इलाज तो सभी शर्य का ही कर रहा है अगर गलत तो कोई भी नहीं है, कोई किसी का कर लेता है लेकिन जैसे वो एक दूसरे के लिए अगर कुछ कातने की कोशिश करें या एक दूसरे को आगे पीछे करने की कोशिश करें तब थोड़ी सी कर दो श्रीवनी ज्यादा तर धर्म गुरु या तो अलग-अलग जो भी उनके स्पीकर्स होते वो लोगों को ये मैसेद देता है कि ये दुनिया फानी है, कुछ है नहीं, जीना अच्छी तरह जीलो, आने वाले जन्म के लिए पुन्य पराप्त करो, मोह माया में कि बंधन में मत आओ, कहीं ये भी होता है कि जो मिलता है उसमें आप आराम से खुश रहे, अपने आपको आनंदित, जीवन अपना आनंदित, जीवन बिता है, लेकिन फंड रेजिंग के लिए अलग-अलग संस्था है, प्रया से बहुत करती है, लोगों को बताती है कि पैसा तो जीवन थ सही नहीं है, धन तो चाहिए, धन के बिना तो कान बाहर का कुछ नहीं, देखो दो चीजे है, एक है धन, धन से मिलने वाले साधन, आपको मकान चाहिए, गारी चाहिए, ये धन के बिना तो नहीं आएगा, चाहिए आपके घर का और चाहिए आपके आश्रम का है, बिना धन कि अच्छ नहीं आ सकता है, लेकिन वो जो हमें अच्छे सिखाने की कोशिश कर रह थे वो ये था, कि धन से खुशी नहागी, धन से चीज़ आ जाएंगी, और अपनी जीवन की सब चीज़ देने के लिए, खरीबने के लिए धन के लिए, लेकिन ये नच संझो कि धन में खु कि अच्छ नहीं कर दो कि उचान करने हैं करने हैं अपनी खुशी और प्यार को भी अंदर संभाल के लिए सब्ढ़ने अंगर में करने लोगकिन लेकिन प्यार से करें, ता में L.19 तो आप जब शाम को भराएंगे, आप धन देकर आएंगे, लेकिन देकर देकर आएंगे। आज हमने क्या काम किया। काम के साथ पेंशिक, गुस्टा, फिर्ण जलेशी, यह च्रीट कर दी साथ दिल्साथ जासे प्रोड़क्त जोचे में अपके साथ भी काम करेंगे हो यह टेकनी कल तीम है इसमें चीजे उपर नइचे भी हो सकती है। यहां कुछ उपर नीचे हो सकता है, आप लेठ हो सकता है, मैं लेठ हो सकता है, बहुत कुछ परिस्थितिया हैं जो आ सकती हैं, लेकिन इन परिस्थितियों में यहां तो हम इनको डांपते हैं, रियाक्ट कर दें, यहां कहें, इस ओके, करो जल्दी से, हम वेट कर रहे हैं, अगर हम सारा दिन वो अपनी चोइसे ठीक कर लें, तो हम दोनी चीज़ें कमा कर घर लेंगे शाम को, नहीं तो आज हम अपने बच्चों को टेंशन और बुस्ताइब दर्शक विराम बाद अदवेत वाद विशनी वातो श्रीवानी जी साथ है विरामपत फरीगवर सौग अच्छे अपनों गार्यकरम अती थीमा श्रीवानी जी, अदवेत वाद मेरे इसाब से एक ही भगवान है, गोड एक ही है अगें वो वाली बात आजाती है कि लोग अलग अलग बाते सुनके कन्फियूज होते क्या कहना चाहेंगे जो कहते हैं कि साकार निराकार ये खास एक इस्यूज बहुत साल से ये भी चल रहा है आप अपने अंदाज में अपनी सोच बताएंगे ब्रह्मा कुमारी जीस के जो भी है उनका थौट प्रॉसेस कौँसे डिरेक्शन पे लोगों को ले जाना चाहेंगे यहाँ पर हमें समझ में आता है तो डारेक्ट परमात्मा से ये समझ में आती है कि परमात्मा मिराकार है और हम सब भी निराकार है हम सब आत्मा है, निराकार है, energy है, जो जब इस शरीर को लेती है, शरीर को यूज करती है, तो हम निराकार इस साकार माध्यम का यूज करते हैं, अब इस साकार माध्यम का यूज करते हैं, बहुत समय से हम अपने को निराकार भूल चुके, निराकार मतलब इसका शरीर नहीं ह हमारा भी शरीर नहीं, जब शरीर लेते ही तो हम साकार गाते हैं क्योंकि हम साकार में आ रहे हमने सोचा परमात्मा भी कोई साकार नहीं होगा वो है निराकार हम उसको साकार में डोल्ड में लगे और फिर जिसके भी अंदर हमें दिव्यता दिखाई दी जिसके अंदर हमें वो priority दिखाई दी जो हमें अपने अंदर ने दिखी हमने उसको परमात्मा करूप नमा शुरू कर दिया और उस process में जो actual परमात्मा है निराकार हमारा connection उससे नहीं जुड़ा जैसे हमें समझ में आता है कि मैं अत्मा हूँ फिर उस निराकार परमात्मा से collection जोलना बहुत एजी है निराकार वाद में मानने वाली और एक अर्यसमासस्ता बिलकुल ब्रह्मा कुमारिस के लिए वो कहते है कि ये तो बिलकुल तूत चला रहा है और कुछ नहीं है उनका भी एम यही है कि निराकार वाद पर ही जाना है क्यों ये होता है क्यों ये होता है क्या क्या साथ में बैटके जो भी निराकार की सोच रखने वाले क्या क्या एक साथ नहीं हो सकता ये हरे के एक साथ हो सकता है लेकिन उसमें हरे की चोईस होगी कोई जोड कर करना चाहता है कोई नहीं भी करना चाहता और अगर उनका कोई अलग ओपिनियन है किसी का भी और they have a right to their opinion until they're holding on to that opinion it's okay we respect them for that you know suppose आपकी सोच से मैं अपनी सोच को नहीं नाच करू तो फिर करिदा मैं आपकी सोच के प्रती critical हो जाती हूँ I can only say कि आपकी और मेरी सोच अलग हो सकती है लेकिन critical होना यह मेरी choice है और जब तक को critical है हम उनको सिरफ respect कर सकते हैं accept कर सकते हैं किसी की सोच को change नाच कर सकते है शांती की बात आपने बताई क्रोध पे काबू जो भी व्यथीत होते है कोई भी उसके लिए जो जो अलग-अलग elements से उसके उपर control होना चीए don't you feel that कि यह सब किताबी बात है एक रूम में बैठके में ये बात कर सकता हूँ मेरे कहने से जो department चलता है महाँ पे मैं ये बात कर सकता हूँ physically, practically society में ये करना बहुत मुश्किल है और शायद spiritual guru ऐसी मुश्किल बाते करते है लोगों को लगता है हम ये achieve नहीं कर पाए जहां तक पहुँचना था नहीं पहुँच पाए तो अगर ऐसी बाते है तो क्यों बार्डर पे जाके सामने वाले देश जो हमारे दुश्मन्दे से वहाँ पे भी प्रयत ना क्यों नहीं किये जाए क्यों नहीं किये जाए किये हमने हमारे ब्रह्मा कुमारी संस्थान की और से कभी किया है कि बॉर्डर पे गए, अच्छी तरह से बड़े स्पीकर्स लगाए, बॉर्डर भी बहुत कम है, मेरे इस साथ से इंडिया पाकिस्तान की, स्पीकर्स लाउडली रखिये, पाकिस्तान की सेना भी हिंदी समझती है, किसी और को नहीं बदल सकते हैं हम हर एक इस कारे पे या इस जर्णी पे जुड़े हुए हैं अपने आप को change करने का, there is only one focus, संसकार परिवर्तन, मैं अपना इलाज कर रहे हूँ सिरफ, अगर मुझे कोई भी मिले जो अपना करना चाहे तो मैं सिरफ शेयर कर सकते हूँ impose नहीं means you are not going on मतलब किसी को बदलने की महीम नहीं है हम करी नहीं सकते, कोई भी नहीं कर सकता no one can change other people मैं किसी को बदल नहीं सकता, आप किसी को बदल सकते हो किसी को नहीं बदल सकते, अगर हम अपनी सारी energy or focus अपनी को संस्कार परिवर्तन में लगाएं तो हमारे संस्कार दूसरों पर प्रभाव डाल सकते हैं ये कहीं अपना knowledge self-centered करने की बात नहीं हुए totally self-centered totally self-centered but that's the only way it works आज दिन तक हम सिरफ दूसरों को change करने में लगे रहे हैं what was the result parents बच्चों को change करने में लगे रहते हैं बच्चे से गलती हो रहे हैं उसको डांट कर उसको change करने में लगे रहते हैं what is the result बच्चा और भी जिदी होता जाता है या बच्चा दर से अंदर चला जाता है आज I am meeting so many people जो उनकी personality ऐसी है क्योंकि बच्चपन में या तो parent critical थे या you know abusive थे या हाथ पर उठाते थे आज उनकी personality वैसी बनी हुई है जो उस पर इतनी महिनत करने पड़ रहे है उनको अपनी personality change करने में क्योंकि parents ने अपने emotions पर पहले attention नहीं रखा बच्चे को discipline कर वहे थे हर एक अपने पर work करे अपने पर work करे मेरा अपने पर work करने का benefit automatically औरों को मिलता है अगर मैं अपने पर काम करू तो मेरा औरों के साथ काम करने का तरीका बगल जाता है वो benefit औरों को मिलता है फिर उन्हीं अगर तो ये ना आए कि वो अपने कुरूध पर काम करें, उनकी औरा किसी और पर इफेट करेगी, आश्वानी आप अलग अलग फंक्षन्स भी करते हैं, अलग अलग प्रोग्राम्स करते हैं, डिफरेंट सोसाइटिस के लिए, पॉलिटिशिंस के बारे में, क्या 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 ना है हिंदुस्तान के मुझे मालूम है कि आप बहुती अपनी सौमिय भाषा में ही इनका जवाब देंगे, फिर भी हम चाहते हैं कि हिंदुस्तान के पॉलिटिशिंस के बारे में क्या कहना है शिवानी जी गानुदुस्तान के बारे में, क्यों उनको सिंगल आउट करते हैं हमेशा, वो हमारे त हमेशा, हमारे जैसे हैं और जो हमारे संसकार हैं वो यांज उनके भी संसकार हैं, कैसे ब्लोम फिंगर करते हैं ऐसे हर टाम और उनको सिंगल आउट करते हैं कहीं जिम्मेदार कम्यूनीटी है, तो जिम्मेदारी बढ़ जाती हो мире? जिम्मेवार हर इंडिविज्वल है, जिम्मेवार कम्यूनिटी नहीं है, हर आत्मा के संस्कार आज थोड़े से इंप्यूरिटी की तरफ हैं, चाहे लोब कहो, चाहे अहंकार कहो, चाहे क्रोध कहो, उस वजह से अगर आज अगर नहीं हो रही है, लेकिन यो अगर आप्शन हर आत्मा क्रॉस कर लए है, आज अगर मेरे से ट्राफिक सिग्नल क्रॉस हो जाए, तो अभी मेरे पास चोईस है, कि मैं फाइन पूरा भर दू, या पचास रुपर पोकेट में डालके आगे ब्रॉस करो, तो तब मैं अगर आप्शन में कि, मैं चर्डी मरे पास टिकेट में थी, मैंने प्राफिक पैसे डिया या टीसी की पॉकेट में 50 रुपीज डालके, I haven't not indulged in corruption, everyone's doing it at their own way, it's just that some people are public figures, तो उसका, it's a bigger place and it's being shown, but उनको ग्लेम करने से, what is going to happen, nothing, अगर हम सब हरे एक अपने आपर काम क आत्मा जब संतुष्ट हो जाएगी वो गलत तरीके में अपनाएगी अगर वो सारो भी अपने आपको चेंज करने तो हमारा देश ठीक नहीं होगा देश यहाँ है हमारे दुनिया पहले यहाँ है हरेग अपनी दुनिया को ठीक तर ले तो यह दुनिया ठीक हो जाएगी इसलिए ब्रहां कुमारीज में हम चैथे संसकार परिवर्तन तो संसार परिवर्तन होगा तैंकियो एरी मज़ शीवानी जी बहुत बहुत शुक्रिया दर्सक्राइब राहती वात शीवानी दीदी साथे फरी मरी शुन नेक्ष्ट एपी सोड़ में एक नवा आती थी साथे त्यांसु रेजाब शो नमस्कार थैंक यूरू में थैंक्स अलोट